हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel IAIT smart learn में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ। ये प्रश्न सभी बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है। क्लास टेंथ वाले इस क्वेश्चन को दिल थाम के पढ़े, चूँकि 2024 में यही क्वेश्चन आने वाला है, इधर से कहीं नहीं जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग आज का पहला प्रश्न क्या है। प्रश्न है, प्रकाश की किरण गमन करती है। ये आपको मालूम होना चाहिए, चूँकि आप क्लास टेंथ के फिजिक्स में पढ़े होंगे कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सीधी रेखा। चलिए हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न। प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। आज का पहला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए निर्वात में, बी जल में, सी वायु में, डी कांच में। तो दोस्तों आप लोगों को पता होना चाहिए कि प्रकाश का वेग हमेशा कांच में न्यूनतम होता है। कहाँ होता है? कांच में होता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? डी हो जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं आज का अगला प्रश्न। तीसरा नंबर प्रश्न है, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। ऑप्शन ए है समतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल दर्पण, डी उत्तल लेंस। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तल दर्पण। दोस्तों बता दें आप लोगों को कि मोटर गाड़ी के सामने उत्तल दर्पण लगा रहता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। चौथा नंबर प्रश्न है, मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? ऑप्शन नंबर ए है समतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल दर्पण, डी उत्तल लेंस। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी अवतल दर्पण। दोस्तों मोटर गाड़ी के हेडलाइट में अवतल दर्पण लगा रहता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अवतल दर्पण। चलिए हम लोग देखते हैं आज का पंचमा नंबर प्रश्न। प्रश्न है, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। ऑप्शन नंबर ए है वास्तविक, बी काल्पनिक, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आप लोग पढ़े होंगे कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। काल्पनिक कहने का मतलब पूरा पूरा दिखाई नहीं देता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। छठा नंबर प्रश्न है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। आज का पहला ऑप्शन है option number A dioptre, B lumen, C lux, D angstrom. इस प्रश्न का सही जवाब आपका होगा ऑप्शन नंबर ए डायोप्टर। चूँकि लेंस की क्षमता डायोप्टर होता है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए फटाफट से, अगर अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि पूरा बोर्ड का इस पे वीडियो डालने वाला है, आप लोगों को क्रैश कोर्स भी कराया जाएगा। तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर नहीं किए हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लें। तो चलिए हम देखते हैं आज का सातवां नंबर प्रश्न। प्रश्न है, प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्रों को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है किरण आरेख, बी फोकस, सी किरण पुंज, डी इनमें से सभी। दोस्तों आप सभी को बता दें कि प्रकाश की किरण का पथ दर्शाने वाला चित्रों को किरण आरेख कहते हैं। क्या कहते हैं? किरण आरेख कहते हैं। इसलिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आठवां नंबर प्रश्न है, दो डी क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर होता है। ऑप्शन नंबर ए है बीस सेमी, बी तीस सेमी, सी चालीस सेमी, डी पचास सेमी। आज के इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी पचास सेमी। इसलिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी। ये सब एग्जाम में आने वाला वीवीआई प्रश्न। नौवां नंबर क्वेश्चन है, किसी उत्तल लेंस का फोकसांतर पचास सेमी है तो उसकी क्षमता होगी। आज का पहला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए प्लस पाँच डी, बी माइनस पाँच डी, सी माइनस दो डी, डी प्लस दो डी। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी प्लस दो डी।
अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ जल्दी जल्दी आप लोग लाइक कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है प्रकाश स्रोत, बी किरण पुंज, सी प्रदीप्त, डी प्रकीर्णन। आज के इस सवालों का जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी किरण पुंज। प्रकाश के किरणों को किरण पुंज कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तल लेंस की क्षमता होती है। उत्तल लेंस की क्षमता होती है। ऑप्शन नंबर ए है ऋणात्मक, बी धनात्मक, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी धनात्मक, इसलिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी धनात्मक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, अवतल लेंस की क्षमता होती है। अवतल लेंस की क्षमता होती है। तो दोस्तों बता दें आप लोगों को कि दाहिना हाथ में हम लोगों का पावर ज़्यादा होता है, इसलिए दाहिना हाथ को हम लोग धनात्मक मानते हैं और बायां हाथ में पावर कम होता है, यानी धनात्मक नहीं ऋणात्मक मानते हैं उसे, इसलिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए ऋणात्मक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा हम लोगों का तेरह नंबर। तेरह नंबर क्वेश्चन है, उत्तल लेंस को कहते हैं। भाई उत्तल लेंस को क्या कहते हैं, चलिए देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए है अभिसारी लेंस, बी द्वि उत्तल लेंस, सी अपसारी लेंस, डी इनमें से कोई नहीं। आज के इस सवाल का जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए अभिसारी लेंस। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, इसलिए इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। तो आप लोग बताइए कि अवतल लेंस को क्या कहते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं कि अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का चौदहवां नंबर क्वेश्चन है, अवतल लेंस को कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आ ही गया, अवतल लेंस को क्या कहते हैं आप लोगों को अभी अभी बताया है। चलिए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन नंबर ए है अभिसारी लेंस, बी द्वि अवतल लेंस, सी अपसारी लेंस, डी इनमें से कोई नहीं। आज के इस सवाल का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपसारी लेंस। आप लोगों को अभी अभी बताए थे कि अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है, तो आप लोग फंसिएगा मत, निडर होकर एकदम राइट ऑप्शन मार के आना है। चलिए देखते हैं पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन। पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? आज का पहला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए जल, बी कांच, सी प्लास्टिक, डी मिट्टी। आज के इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी मिट्टी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? आज का पहला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए समतल, बी उत्तल, सी अवतल, डी कोई नहीं। आज के इस प्रश्न का सही जवाब होगा उत्तल दर्पण, इसलिए कि उत्तल दर्पण ही है एक ऐसा दर्पण जिससे हमेशा वस्तु छोटा ही प्राप्त होता है, यानी वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट प्रश्न क्या है। प्रश्न है, किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है? हम लोग अभी अभी सबसे पहले देखे छोटा प्रतिबिंब, अब आए हैं बड़ा प्रतिबिंब पे। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन नंबर ए है समतल, बी अवतल, सी उत्तल, डी कोई नहीं। तो दोस्तों आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि वस्तु से हमेशा छोटा उत्तल लेंस का प्रतिबिंब बनता है और वस्तु से बड़ा हमेशा अवतल लेंस का प्रतिबिंब यानी दर्पण दर्पण बनता है। तो इसलिए इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अवतल दर्पण। अवतल दर्पण से हमेशा वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है और उत्तल दर्पण से हमेशा वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बनता है। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। चलिए हम लोग देखते हैं आज का दूसरा प्रश्न क्या है। प्रश्न अठारह नंबर होगा, देखते हैं। प्रश्न है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? ये सब क्वेश्चन हम आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं 2024 एग्ज़ाम के लिए। ये सब क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई है, आप लोग देख लीजिए, चूँकि ये सभी क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में आने वाला है। 18 नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? ऑप्शन नंबर ए है एक, बी दो, सी तीन, डी चार। आज के इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दो। दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा कि प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। कितने नियम होते हैं? दो नियम होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कह रहा है प्रकाश की किरण हवा से, जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है। अब क्या चीज़ से मुड़ जाती है, चलिए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन नंबर ए है अभिलंब से दूर, बी अभिलंब के निकट, सी अभिलंब के समांतर, डी इनमें से कोई नहीं। आज के इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अभिलंब के निकट मुड़ जाता है। चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप लोग इतना चीज़ प्रोवाइड कर दिए हैं, रिवाइज कीजिए, याद कीजिए जैसे हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।